कि अच्वागत है आपका फिर से सब्सक्राइब के ऑफिसियल यूट्यूब पर जैसा कि आप लोगों से हम वादा किये थे हम आएंगे आपके लिए सब्जेक्टिव चीजों को ले करके चैप्टर्स को डिस्कस करेंगे चैप्टर वाइज तो हम लोग क्लास 12 का फॉर्स चैप्टर रिप्रोडक्शन इन और्गनीजम वो ले करके आए हैं आपके लिए और आज इसी चैप्टर को डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ तो सबसे पहले हमको यह क्लियर कर दीजे कि कि आपको आपके पास मेरी आवाज और मेरा वीडियो और आडियो आपके तक सही सही आ रहा है या नहीं आप मुझे यह क्लियर कर दीजिए कि मैं आडिबल और वीजिबल टू यू अल आप लोगों तक मेरी आवाज सही सही पहुंच रही है में आडिबल और वीजिबल टू यू कोई तरह का ग्लिच्च साउंड में कोई प्रावलम चलिए कोई दिक्कत नहीं हम लोग चलते हैं अपने चैप्टर की तरफ आज हम लोग रिप्रोडक्शन इन और्गनिजम के जितने भी फोकस्ड एरिया हैं जहां से प्रश्णों को आने की संभावना बहुत जादा होती है उनको डिसकस करने वाले हैं आज अपने आज के इ महत्वपूर्ण टॉपिक्स के बारे में तो सबसे पहले इस चैप्टर का टॉपिक है जो सीर्शक है इस चैप्टर का वह है रिप्रोड़क्शन इन और्गनिजम्स तो रिप्रोड़क्शन इन और्गनिजम्स को जानने से पहले यह जानो कि रिप्रोड़क्शन क्या होता in which an organism gives rise to young ones जिसमें किसी कोई एक organism अपने जैसे बच्चों को जन्म देता है अपने अपका इसका भी सुना है वैसा होता भी नहीं है क्योंकि reproduction जब भी होता है तो कोई भी organism अपने जैसे organism को जन्म देता है जैसा वो खुद होता है वैसा ही उसका प्रोजनी उसका आप्स्प्रिंग बनता है यह जनेटिक्स से रिलेटेड बाते हैं ठीक है कोई दिक्कत चलिए अब इसी चीज को हिंदी में समझते हैं क्या लिखा हुआ है जनन द्वारा कोई जीव या वनस्पती या प्रानी जीव में वनस्पती प्लांट्स भी आते हैं हैimize मिज़ से फिलेटेब्ट क्लड्स प्रांट्स आरेशि längद्ट अनिमल fij बर्म कोई जीव जन्तु कुछ भी आसकता है चाहिए वह प्लांट आजाई है अपने ही सदृज्फ्ट अपने ही तरह दिखने वाले अपने ही जैसे दिखने वाले किसी दूसरे जीव को जन्म देकर अपनी जाती की विर्द्धी करता है जन्म देने की इसी क्रिया को जनन कहते हैं कितना जरूरत है जितना सा हमसे पूछा उतना ही देना है कि बोर्ड मेंबर को जो कुछता है जितना पूछा न उतना ही देना को एक्स्ट्रा रामायन हमको नहीं लिखना है उसके ल जानवर कोई जीव किंस राइस टूद्यार यंग वन्स जो अपने जैसे बच्चों को जन्व देता है यंग वन्स को सेक्शुल रिप्रोड़क्शन में अब देखो अगर सेक्शुल रिप्रोड़क्शन हो रहा है तो उसका जो अगला जन्रेशन है उसको हम लोग कहते हैं of spring कैसे कहिए यदेते हैं लेकिन अगर और तब क्या कहेंगे सर? तो अगर asexual reproduction हो रहा हो, तो हम लोग उसको कह देते हैं clones, क्या कह देते हैं? clones, और जब हम distinguish नहीं करते हैं, जब हम differentiate नहीं करते हैं, अलग-अलग नहीं करते हैं, कि sexual की बात कर रहे हैं, या asexual की बात कर रहे हैं, तब जाकर के हम उसको commonly क्या कह देते हैं, प्रोजेनी कह देते हैं, ठीक है, और प्रोजेनी में offspring भी आता है और clones भी आते हैं, कोई तरह का दिक्कत, कितना बात में किसी को कोई परेशानी, बताइए, इतने चीज में किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, चलते हम लोग आगे की तरफ, अब जो अगला important चीज पूछ सकता है, बताओ बबू, life span क्या होता है, जीवन अब धी क्या होता है, जीवन काल क्या होता है, किसी जीवकार, देखो, जीवन काल, कितना समय तब कोई परानी जीवित रहा, वो जीवन काल है, ठीक है, लेकिन इसको हम ऐसे define नहीं कर सकते हैं, क्यों नहीं define कर सकते हैं, अब मान लोग कोई बच्चा पैदा हुआ और उसका death हो गया, उसकी मृत्यू हो गई, suppose एक case में किसी का जन्म हुआ और उसकी मृत्यू हो गई, तो वो उसका जीवन काल हम लोग उसको define नहीं कर सकते हैं, ठीक है, कैसे define करेंगे, किसी का जन्म से ले करके उसके प्राकिर्तिक मृत्यू, birth to natural death, जन्म से ले करके उसके प्राकिर्तिक मृत्यू तक का जो अवधी होता है, उसे हम जीवन अवधी कहते हैं, देखो, life span is the period, वो समय होता है, वो समयांतराल होता है, जिसमें किसी organism का बर्थ से ले करके natural death की बात कर रहे हैं, सिर रहेंगे कि उसका life span पूरा हुआ, समझ में आया, जैसे किसी इंसान का proper life span कितना हो सकता है, तो कोई इंसान का जो एक average life होता है, वो 60 से 80 वर्स के बीच में होता है, आज के date में, पहले के जमाने के लोग बहुत रहते थे जिन्दा, बहुत समय तक जिन्दा रहते थे, किसी भी परानी का जन्म से लेकर के उसके प्राकृतिक मृत्यू तक का जो समय होता है, उसको हम लोग life span करते हैं, किसी भी जीव के जन्म को लेकर, जन्म से लेकर, प्राकृतिक मृत्यू की अवधी को हम लोग क्या कहते हैं, जीवन अवधी कहते हैं, ठीक है, यहां तक में कोई दिक्कत बहुत आसान सभासा में बात कर रहे हैं हम लोग बहुत ही easy language का use कर रहे हैं ठीक है और जब हम लोग reproduction की बात करते हैं तो हम लोग class strength में थोड़ा भूथ हम लोगों को idea होता है कि reproduction क्या होता है जनन क्या होता है जनन तो अभी देख लिए कि क्या होता है कि अपने जैसे बच्चों को जन्म देने वाले एक प्रोसेस को हम लोग रिप्रोडक्शन कह देते हैं, जनन कह देते हैं, जनन कितने प्रकार का होता है, ये भी तो पढ़ना है, जनन कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का, कैसे, देखो, types of reproduction जनन के प्रकार दो प्रकार के reproduction होते हैं जनन दो तरीके से होता है दो प्रकार से होता है कौन-कौन सा पहला sexual और दूसरा asexual एक तो sexual विधी है जिसमें sexual विधी किसको कहते हैं जिसमें कम से कम दो parents की अवशकता होगी दो parents of opposite sex ठीक है opposite link वाले दो parents की आवशकता होगी एक male तो दूसरा female समझ में आया तब sexual reproduction की बाद जब भी की जाएए उसमें two parents का involvement होगा दो लोगों का involvement होगा एक male parent का और एक female parent का और तब उन दोने से जो प्रजनी बनेगा उसको हम लोग offspring कहेंगे क्यों अभी थोड़ा दिर पहले बताए थे कि sexual reproduction के प्रजनी को हम लोग क्या कहते हैं offspring कहते हैं ए sexual reproduction क्या होता है ऐसा reproduction जिसमें दो parent की आवशकता ना हो एक ही parents से काम चल जाए एक ही parents से कोई उसका प्रजनी डेवलफ हो जाए clone बन जाए उसको हम लोग कहते हैं ए sexual reproduction clone क्यों कहते है सोचे ओ कभी clone क्यों कहते है clone का मतलब होता है exact copy clone का मतलब क्या होता है फोटो इस्टेट देखे हो वैसा clone मतलब होता है exact identical copy अपने parents का copy हो जाना clone कहलाता है कमझ में आई बात इसलिए ये ए-sexual reproduction से जो भी product बनता है वो अपने ही parents के तरह हुब हुब दिखता है इसलिए उसको हम लोग clone कहते हैं offspring नहीं कहते हैं offspring में एक parents से प्रोजनी अलग-अलग दिखता है इवन प्रोजनी एक ही माबाप का दो बच्चा है तो वो भी आपस में अलग-अलग दिखता है समझ में आया अब देखो और लेंगिक जनन और लेंगिक जनन मतलब a-sexual reproduction क्या होता है और sexual reproduction क्या होता है अभी जो बताए वैसा ही लिखा हुआ होगा a-sexual reproduction वह जनन जिसमें दो जीवों की भागिदारी नहीं होती है अभी बताए ना कि एक ऐसा mode of reproduction एक ऐसा reproduction का mode जिसमें एक ही parent से काम चल जाए जिसमें दो जीवों की भागिदारी नहीं होती है इसमें एक जीव द्वारा ही संतान उत्पत्ती संभव है, इसमें एक ही जीव द्वारा संतान की उत्पत्ती संभव है, समझ में आया, इसमें एसेक्शुल रिप्रोडक्शन में, एक ऐसा मोड अफ रिप्रोडक्शन है, जिसमें एक ही पैरेंट अपने जैसे प्रोजेनी को जन्व दे सकता है और दूसरा है सेक्शुल रिप्रोडक्शन और लैंग जनन की बात कर रहे हैं हम लोग इसमें क्या बोलता है इसमें दो भिन जीवों की भागिदारी आवस्यक है भिन जीवों की याद रखना अपोजिट सेक्स का जरूरत होता है एक मेल तो दूसरा फीमेल अर्थात यह अनुवानसिक रूप से भिन होता है और जर्ण करते हैं मतलब एक ही माप के अगर दो संतान हैं भाइ-भाइ ही है या भाइ-बेहन ही है या बेहन बहन ही है तो भी दोनों एक दूसरे से अलग अलग दिखते है क्यूं जने टिक्स वेरियेशन यहां पर काम करता है समझ में आया तब इसको genetics में discuss कर लेंगे हम लोग अलग से आगे अभी हम लोग क्या कर रहे है short revision कर रहे है fast revision कर रहे है जल्दी से जल्दी syllabus को खतम करें समझ लें पढ़ लें और उसके बाद जब एक chapter खतम हो जाएगा तब हम आपके लिए इस chapter का important questions चाहे वो subjective हो और objective हो एक दिन हम लेकर कर आएंगे दो गंटे के session में वहां आप मेरे साथ जुडियेगा तब हम लोग इस chapter के सारे questions को discuss कर लेंगे पहले पढ़तो लें क चैप्टर में क्या-क्या है अब है तुम्हारा टाइप ऑफ एसेक्शुल रिप्रोडक्शन के क्या-क्या दिक्कत है यहां से आगे बढ़ने से पहले हमको यह बताओ सब कुछ ठीक है समझ में आ रहा है मेरा आवाज भी आ रहा है कोई कट वर्ट तो नहीं हो रहा है ना आ क्या आदो हमको कि अब कुछ क्लियर है एकदम क्रिस्टल क्लियर मखन समझ में आएगा टेंशन नहीं लेने का है ठीक है मखन चलेगा सब कुछ इदर अब देखो अभी हम लोग क्या बात कर रहे थे और लेंगिक जनन के प्रकार टाइपस ऑफ एसेक्शुल रिप्रोडक्शन की बात करेंगे हम लोग और लेंगिक जनन क्या बोल रहा है कौन है कि सब ठीक है और लेंगिक जनन और लेंगिक प्रजनन में निमने लिखित च्छा प्रकार होते हैं छे प्रकार का बात करेंगे हम लोग और इसी छे टाइप को डिसकस करेंगे एसेक्शल डिप्रोडक्शन हो जा का कहते हैं binary fusion पच्पन में थोड़ा बहुत याद है कि binary 2 सब्द होता था एक 0 होता था एक वन होता था कंप्यूट्र वाला binary से यहां कोई ले ना देना ने binary का मतलब क्या होता है 2, binary का मतलब होता है 2 तो चीज से जब कभी कोई एक और्गिनिजम दो चीज में डिवाइड हो जाए दो पार्ट में डिवाइड हो जाए उसको हम लोग कहते हैं क्या binary fission कहते हैं समझाया अभी देखो किदर विखंडन फिजन या binary क्या होता है वह प्रक्रिया जिसमें एक भारी नाविक नाविक मतलब नूकलियस तो लगभग बराबर नाविकों में तूट जाता है विखंडन कहलाता है अब हम तुमको देखो इसका थोड़ा सा डाइग्राम बनाके दिखाते हैं कैसे होता है जैसे मान लो यह एक सेल है तो इसका सेल वाल भी हम बनाएए देते हैं क्या याद करोगे तो और उसके बाद हम बनाते हैं इसका नूकलियस नूकलियस कौन रंग से बना दें पीला पीला देड़ क्यों गया नूकलियस नूकलियस के उपर में होता है नूकलियर मेंब्रेन पांकि इसमें साइटोप्लास बगएरा बना दो पकड़ों क्या बोला नाभिक का विखंडन नाभिक का विखंडन होना है इसके अगले स्टेप में क्या करेगा एवा एशा कहानी बनेगा क्या होता है नाभिक टूटना शुरू हो नाभिक का विखंडन से पहले क्या होता है नाभिक का जो यह साइज है न यह थोड़ा लंबा होता है का ऐसा दिखेगा आपको कि नाभिक में क्या हुआ विखंडन शुरू हो गया में विखंडन शुरू हो गया देखो अच्छा हिंदी में इसको क्या कहते हैं अंग्रेजी में सेल वाल और हिंदी में कोशिका अंग्रेजी में बाहर वाला जो लेयर है उसको कहते हैं सेल वाल और जो इनर वाला लेयर है अंदर वाला लेयर है इसको हम लोग कहते हैं कोशिका जिल्ली है और अंग्रेजी में क्या कहते हैं सेल मेंब्रेण खुला सा और पढ़ लेगा क्या हो जाएगा कुछ नहीं हो जाएगा तो सेल मेंब्रेण का ही एक और नाम है जिसको कहते हैं प्लाजमा मेंब्रेण और इसी प्लाजमा मेंब्रेण का एक और नाम है बहुत बुद्धी जीवी लोग पूछ लेगा तुमसे तो करते हैं प्लाजमा लेमा इतना चीज याद रखने का है अब देखो यह क्या हुआ नूकलियस लंबा होने लगा इसके चारो तरफ क्या था साइटो प्लाजम था हमको कहें चोड़ दिया अधि framework इंग चल दिते हैं उसको भी तो यह क्या है नूकलियस क्या होने लगा लंबा होने लगा अब इसके बार क्या होगा अब देखो यह कि इसे डिखता ओना दोनों नूक्लियस क्या होता है अलग-अलग हों जाता है देखो नुकलियस इधर, देखो क्या हुआ, एक के नुकलियस था, वही थोड़ा लंबा हुआ, फिर दोनों अलग-अलग हो गया, दोनों में बात पर दोनों के अंदर जो समान भरा हुआ था, जो भी जीन्स भरे हुए थे, वो तो common थे, जब एक जैसे थे, तो दोनों में आ भी अलग-अलग हो गया, अब क्या होता है, अगला इस टेप में देखो, अगला इस टेप में क्या होता है, यह जो सिल वाल है अब यह भी टूटना शुरू कर देता है, देखो, यह ऐसा होने लगता है, देखो, हो गया अभी खंडन, खंडन होने लगा ना, एक सेल था, एक सेल डिवाइड करके, क्या होगी, अद्दू बने और यह जो बना न, इसको हम लोग जब सेल डिविजन पढ़ाएंगे, तब डिटेल में बताएंगे, क्लास 11 का चीज है यह, इसको हम लोग कहते हैं, रिजी में फरोग, ठीक है, अब आगे देखो, क्या होता है, अब आगे यह दोनों अलग अलग सेल बना करके, डिवाइड कर जाता है, ठीक है, समझ में आया, एक सेल था, एक सेल डिवाइड करके, दो अलग अलग सेल में डिवाइड कर गया, इसी चीज को क्या कहा गया, binary fusion कहा गया binary binary का मतलब क्या होता है two binary का मतलब होता है दो अगर कोई एक cell दो अलग-अलग cells में divide हो जाए तो वो क्या कहलाता है binary fusion कहलाता है समझ में आई बात एक cell अगर दो बराबर cells में divide कर जाए तो वो क्या कहलाता है binary fusion कहलाता है समझ में आया बात, कोई परेशानी यहां तक, कोई दिक्कत नहीं, कलते हैं अब आगे की तरफ, अपने अगले टॉपिक पर, बाइनरी फिजन समझ में आया, अब इसको समझ लो देखो बाइनरी फिजन होता क्या है, वह प्रकिरिया जिसमें एक भारी नुकलियस, एक भारी नुकलियस नुकलियस के अंदर न बंद रहता है, और नुकलियस का कॉपि बनाया, और deoxyribonucleacid जिसको हम लोग DNA कहते हैं DNA का full form हम बता चुके हैं DNA कहते हैं DNA का copy बनाता है and then divides into two parts और बार दो पार्ट में divide हो जाता है और इस process को हम लोग क्या कहते हैं cytokinesis दो सब्द है एक सब्द है cytokinesis इसके बाद cytokinesis तुमसे कोई पूछ ले कि बताओ जब cell divide करता है binary fusion हो रहा होता है तो इन दोनों में से पहला कौन सा process होता है karyokinesis होता है cytokinesis होता है उच सकता है na karyokinesis का मतलब होता है nucleus और kinesis का मतलब होता है to divide करना और cytokinesis का मतलब होता है to divide करना अब तुम ही सोच के बताओ पहले nucleus divide करता है कि पहले cell divide करता है पहले karyokinesis divide हो पहले karyokinesis होगा कि पहले cytokinesis होगा पहले karyokinesis होगा पहले nucleus divide किया था देखो यहाँ पर पहले nucleus का lengthening start हुआ था nucleus 1-2 में हुआ उसके बाद यह तो अलग-अलग cell तो बाद में न तूटा पहले nucleus तूटा तो हम लोग इसी को क्या कहते हैं पहले karyokinesis हुआ तब जाकर के cytokinesis हुआ बात समझने आई कोई दिक्कत कस्ट कोनो बात का पताओ कोई दिक्कत है तो यह question थोड़ा important है कि पहले karyokinesis कि पहले cytokinesis नीट का भी important question है याद रखना पहले karyokinesis होता है कोई परिसानी यहां तक में चलिए आगे चले क्यों हो गया चलिए अब अगला प्रकार देखो क्या था इसका आँ बात करते हैं विखंडन अब लोग डिसकस कर चुके हैं विखंडन क्या है अब है अगला मुकुलन को अंगरेजिये में कहते है बडिंग पडिंग क्या होता है वो देखो बडिंग क्या चो होता है बडिंग जब कोई एक organism हो और इसी organism के उपर में छोटा सा ऐसा बड का formation हो जाए इसको कहते हैं बड तेक है और इसको कहते हैं parent organism इसको हिंदी में कहते हैं मुकुल अब मुकुल ही है इसका समझना मालव क्रिमिनल जस्टिस वाला मुकुलने है समझ में आया बात देखना जाके अब देखने मत लगना पहले परिक्षा देदो तब देखना जाके क्रिमिनल जस्टिस अब यह जो मुकुलन है यह क्या होता है वह देखो यह जो मुकुल बना यह जो बड़ बना किसी अब इसमें बहुत लड़कां लोग अग्दम गुशा चड़ गया होगा थे नहीं। भुषा चड़ तोह एक और किसी आभु अर्पी पर जिस भी चीज का बहता है जो यहोई पी जनरेशन आगे बढ़ता उ 항 मेजर रोल महिलाओं का होता है इसलिए हम लोग परते हैं डॉटर सेल जब भी कोई एक सेल पैरेंट सेल इवाइड करके दो नया सेल बनाता है तो उसको भी पास होने के लिए परिख्छा मैं डॉटर सेल लिखना हुआ अब इसको समझो क्या क्या होता है किसी जीव के शरीर के बाहरी सतह की कोशिकाओं में समसूत्री विभाजन से एक उभार बनता है माइटोटिक डिवीजन, इक्वेशनल डिवीजन, समसूत्री विभाजन, माइटोसिस होना, माइटोसिस समझते हो तो अब पहले तुम लोग को माइटोसिस से समझा देते हैं क्या होता है माइटोसिस ती में समसूत्री विवाजन अब समसूत्री विवाजन क्या होता है सम मतलब क्या होता है बराबर जब कोई एक सेल जब कोई एक सेल बराबर पार्ट में तूट जाए तो बराबर भागों में तूट जाए और ऐसा होता नहीं है एक्चली क्या होता ने कि जब कोई एक सेल 2N वाला 2N 46 क्रोमोजोम है 43 क्रोमोजोम human का मालो ये सेल है human के सेल में 46 क्रोमोजोम होते है 2N की वैल्यू 46 होती है और N की वैल्यू कितनी होती है 23 जोड़ा क्रोमोजोम होता है ना जी याद है ना तो क्या होता है यही 2N यहां जो डिवाइड करके बना सेल यह भी 2N ही बन जाता है फिर से इन से जो नया नया सेल बनता है यह भी 2N ही हो जाता है तो जब कभी एक सेल डिवाइड करके चार नया सेल बना है लेकिन उसमें क्रो 2N था तो सब में 2N ही हो जाए तो इसको हम लोग सम्चुत्री विभाजन या माइटोटिक सेल डिविजन कहते हैं कोई कस्ट बिल्कुल PDF मिलेगा अमरेज जी अब भी मिलेगा ठीक है अब माइटोसिस समझ में आ गया मियोसिस भी समझना है क्या देखो क्या होता है माइटोसिस और मियोसिस में क्या difference होता है बता देते हैं इसको हिंदी में कहते हैं अर्ध सुत्री विभाजन नाम से असपस्थ है अर्धशुत्री गुनशुत्र का आधा हो जाना डिवाईव होने के बाद कैसे एक सेल है उसमें नमबर आफ क्रोमोजोम समान लो 2 n है ये जब डिवाईड किया इधर इसका नाम है मियोसिस first मियोसिस first second क्या है यह हम तुमको अभी नहीं बताएंगे, class 11th का बहुत बड़ा chapter है cell division वहाँ पढ़ते हैं हम लोग, क्या मियोसिस first हुआ, तो cell divide कर गया दो क्रोमोजोम्स में दो cells में, और इनके पास अर्ध सुत्री विभाजन हो गया गुन सूत्र आधा हो गया तो इनके पास number of क्रोमोजोम्स कितने हो गए, n, n हो गए अब फिरदर यह जाकर के दो अलग cells में डिवाइड करते हैं बनाते हैं, n वाले चार cell जब कभी एक cell divide करके चार cell बनाए, लेकिन उसमें number of क्रोमोजोम्स के मुकाबले आधा हो जाए तो वो अर्ध सुत्री विभाजन यानि कि meiotic cell division meiosis cell division कहलाता है समझ में आया, इधर हो रहा है meiosis 2, इधर meiosis 1 हुआ था इधर meiosis 2 हो रहा है समझ में आगई बात किसी जीव के शरीर के बाहरी सता की कोशिकाओं में समसुत्री विभाजन से समसुत्री विभाजन, बड़िंग में याद रखना समसुत्री विभाजन होता है यहां से भी question आ सकता है कि बड़िंग में कैसा विभाजन होता है मुकुलन में कैसा विवाजन होता है समसुत्री विवाजन होता है माइटोटिक सेल डिविजन होता है पहरी सता की कोशिकाओं में समसुत्री विवाजन से एक उभार बनता है देखो ये जो उभार बना है एक उभार बनता है जिसे मुकुल कहते हैं के विधी को मुखूलन के निर्मान होने की वज़ा से जो रिप्रोडक्षन होता है वह एक प्रकार है जिसको हम कुलन कहते हैं किशम में मुकूल विक्षित होकर एक पूर्ण जीव बनता है देखो एक नया जीव बन गया था नग्राइव li ली तो युण बोले थे कुसमें किसमें होता है मुख्फूल का से और reproduction in which a new organism develops from a bird of an existing organism एक organism जो पहले से होता है existing होता है उस पर बढ़ का development होता है बढ़ का formation होता है और ये बढ़ का formation होने के बाद ये बढ़ इससे अलग हो जाता है डिटेच हो जाता है और वो बढ़ जो निकला था उससे एक नया organism का formation करता है यही कहलाता है क्या बढ़ कहलाता है समझ में आया until the new organism matures जब तक क्या organism ये वाला नया जो बन रहा है बढ़ ये mature नहीं कर जाता है तब तक इसी से जुड़ा हुआ रहता है और जब इससे mature कर जाता है ये वाला बढ़ पूरा तब इससे डिटाइच हो जाता है अलग हो जाता है पैरेंट और्गनिजम से और ये कहलाता है बढ़िंग कोई दिक्कत कोई कस्ट दुख व्यथा परिशानी तीड़ा उच्छो कोई क्लियर कोई दिक्कत नहीं सबकुस ठेक चलिया आगे चलते हैं लोग पोर फॉर्मेशन वीजानू का बनना देखो की बढ़ा ही का कुछ यह बढ़ा ही special type of reproduction है असेक्षल रिप्रोडक्शन का बढ़ा ही special प्रकार है क्या है इसमें वो देखते हैं पुलता है बीजानु जनन बीजानु जनन मतलब स्पोर फॉर्मेशन और लेंगिक जनन की एक उन्नत विधी है बहुत ही डैवलप्ड विधी है यहां मुख्य रूप से निम्नस रेनी के जीवों चोटे अस्तर के जीवों जो होते हैं उनमें जैसे जीवानु बैक्टेरिया के वालेशमें और अगर ओधि में पाई जाती है किसमें मिला यही में फंगस में बैक्टेरिया में उसमें मिलेश्पोरूलेशन को इसको अगर तुम सपॉरूलेशं भी लिखके दे घबराने वाकर बात नहीं है तक वाथ होता है है क्या अब देखो कि आप lasciyan किसको कहते हैं जिसमें इस पोर्ज अधर हुई होते हैं जैसे एक सिर्फ परेंजियम कें अंदर पिर सारा सवर एसा और होता है और यही पिजान द्हानिया होती हैं यह इस कैसे कैसे देखे बुढिया उढ़ता है यहां होता है एक ठाला ठाला ठीज होता है वो थेला खैटा इच्चो रहनेक बाद फटता है फटने से ढेर सारे इस तरह से और जहां जाता है अनुकूल इन्वारमेंट मिलने के बाद, अनुकूल वातावरन मिलने के बाद, यह जहां डिस्पर्स होता है, जहां जमीन पे जाएगा, वहां नया फॉर्मेशन करेगा, जमीन पे ही नहीं, जैसे मालो ब्रेड है, ब्रेड को बहुत दिन तक फिरिज में रख दो, फिरिज म अन्दानिया एक सुक्ष्म थैली है, थैला जैसा स्ट्रक्चर है, जिस जैसी सरचना है जो प्रतिपूल परिस्थिती में, प्रतिपूल मतलब विपरीत परिस्थिती में, अपोजिट कंडिशन्स में अन्फेवरेबल कंडिशन्स में प्रतिकूल परिस्थिती में निर्मित होती हैं इनके अंदर असंख्य गोलाकार शूख्ष्म जिवानू या स्पोर यह स्पोर है स्पोर लिखना स्पोर का निर्मान होता है कमझ में आया क्या बोला एक थैला-like structure होता है जिसक पूल्वा कावरन मिलने के बाद उस्ते जाकर के नया और्गनिजम बनता है पोर्फॉर्मेशन इस अन एसेक्षवल रीप्रोडक्शन टेक्नीक इसमें क्या होता है मैनी स्पोर्स आर हाउज्ड इन सैक नोन अज इस पोरेंजिया यह वाला जो है इसको इस पोरेंजिया बो ओडियूस कर जाता है फट जाता है तीज इस पोर्स आर डिस पोर्स इंटु एर और यह वाम बदने के बाद कहा जाएगा हवा में जाएगा न में जार्मिनेट and create a new plant under favorable conditions under favorable conditions काने का मतलब spore का formation तो unfavorable condition में होगा लेकिन कोई चीज़ का growth कब होगा जब condition favorable होगा समझ में आया spore तो बन गया spore बना unfavorable condition में लेकिन spore जब germinate करेगा नया plant बनाएगा तो उसको उसके अनुकूल environment अनुकूल वातावरन चाहिए अब कोई दिक्कत यहां तक अब कुछ क्लियर है कि यहां तक में कोई दुख कोई वथा कोई परिसानी कि इसमीद करते हैं नहीं होगा कि अगे चलते हैं कि पुनरजनन देखो आज बहुत ज्यादा तक लेकर नहीं जाएंगे आज कमी चलेंगे उसके बाद आगे चलेंगे हमें का थोड़ा सा कमी है उसके लिए पुनरजनन उसको कहते हैं regeneration यह क्या होता है regeneration क्या होता है पुनरजनन प्रजनन की एक औल एंगिक विधी है देखो हम समझा देते हैं तुमको regeneration क्या होता है बता देते हैं पुनरजनन देखो क्या होता है क्या बनाई यह क्या है planaria planaria के बारे में एक और important question आता है लिख लेना है it is a to regenerating animal it is a to regenerating animal question याद आता है इस पर लिख लो इस बात को note कर लो copy pen साथ में लेके बैठो समझ में आया अब देखो तो अगर बीच से cut जाए इसका regeneration का process ही होता है कि बीच से अगर cut जाएगा cut जाएगा तो हर पार्ट इसका यह मूँ वाला पार्ट है यह body वाला पार्ट है यह टेल वाला पार्ट है इसका हर पार्ट एक नया planaria बना लेता है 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 हर बॉड़ी पार्ट है यह प्लैनिरिया बना लेगा है जाया है अब देखो क्या हुआ एक बॉड़ी पार्ट यहां से तूटा हुआ था तरह से इतना सा पार्ट कर गया इसे पार्ट में क्या दिखा इजनेरेशन दिखा इप्रॉसेस को इजनेरेशन कहते हैं अब इसको भासा में सम्दों कैसे क्या होता है कैसे लिखते हैं अगर जनक जीव का शरीर पैरेंट का शरीर यदी कहीं से कट जाता है तो कटा हुआ प्रतियेख हिस्सा उनरजनित हो जाता है देखो कटा हुआ प्रतियेख हिस्सा यह भी पार्ट कट गया था यह भी पार्ट कट गया था यह भी पार्ट कट गया था कटन ने शरीर के हिस्से से पूरी तरह से एक नया जीव बना लेता है पूरा जहां से कटा वहां से पूरा जीव बन जाएगा ठीको कहते हैं हम लोग रीजनेरेशन का विधी रीजनेरेशन इस दनेचुरल प्रोसेस अफ रीप्लेसिंग और री स्टोरिंग और मिसिंग सेल्स इसूद और और एंड इवन इंटायर बॉड़ी पार्ट पूरे बॉड़ी पार्ट में डवलपिंग हो जाता है तो फूल फंक्शन प्लांट सेनिमल अब देखो तुम प्लांट में तो पढ़ लिया एनिमल में कहां होता है भाई कर देखा है घर में किर्गिट और छिपकली दो चीजे हैं दो अलग अलग जानवर होता है चिक है किर्गिट पीजी में क्या कहते हैं इसको कि अग्रेजिम क्या कहते हैं कि अग्रेजिम क्रिगिट को इधर जो होता है चिपकली जो होता है को लोग कहते हैं घर में जो चिपकली पाया जाता है वो लिजार्ड है उसका अगर पूच कट जाता है तो वो नया पूच बना लेता है उसके पूच में regeneration हालांकि उसका पूरा सरीर regenerate नहीं करता है उसके सिर्फ पूच में regeneration देखा जाता है इसलिए गिर्गिट का हम लोग कहते हैं कि पूच को अगर काट जाए वो नया पूच बन जाता है उससे नया regeneration हो जाता है पूरे के जाता है समझ में आया कोई दिक्कत पीडिएफ आपको टेलिग्राम ग्रूप पर ही मिल जाएगा कि रवाज जी कि यहां तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए कि चलिए पागे की तरफ कि खंडन देखो पहले जो पढ़ेते वो था भी खंडन बाइनरी खीजन अब है खंडन मतलब अंगरी जी में फ्राइग्मेंटेशन जहां रखना अंडन और विखंडन में गल्ती मत कर देना बहुत दिक्कत हो जाएगा नंबर कट जाएगा है अंडन बहु कोशी किया बहु कोशी किया जीवों में होता है मल्टी सेलूलर बहु कोशी किया मतलब हो रहा है है जो है ना को मल्टी सेलूलर अर्गनीजम्स में होता है जाहे वह पौधा हो या जानवर ठीक है पौधा हो या जानवर हो उसमें होता है इस प्रक्रिया में बहु कोशी किया जीव परिपक्व को होने पर दो या अधिक पुलों में बट जाते हैं और इसका एक्जामपल क्या है? स्पाइरो गयरा एक जानवर है उक जानवर अगर बीच से तुट गया टुकडा में हो गया ऐसा यह तुमारा स्पाइरो गयरा आप टूट जाना तो इसका भी हर एक पाट नया नया बना लेता है स्पाइरो गयरा यह नेच्बन विधी नहीं है जो रिजनरेशन था जा लेकिन यह नेच्बन बट जाना है इसके बड़ प्रतेख टुकडा एक नया जीव के रूप में विक्षित होता है हर टुकड़ा हर एक टुकड़ा एक नया जीव के रूप में विक्सित होगा ये टुकड़ा अलग जीव बनाएगा ये टुकड़ा अलग जीव बनाएगा ये टुकड़ा अलग जीव बनाएगा पाइरो गायरा इसका एक्जामपल है जो कि एक पाउधा है और समुद्री एन of cloning where one organism is divided into minor fragments one organism divided into minor fragments once divided एक बाद डिवाइड अगर हो गया इस फ्रेगमेंट डेवलप इन्टो individual ones which are fully grown तो बाद में एक नया और्गनिजम बना लेता है इसको हम लोग खंडन या fragmentation कहते हैं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए एकदम साफ आसान भासा में से बात कर रहे हैं हम लोग अब आगे की तरफ चलते हैं काईक प्रवर्धन वेजिटेटिव प्रोपेगेशन यहीं तक रखेंगे आज इसको हाला कि इसके आगे भी स्लाइड्स हैं बनी वी तेकिन हम लोग इसको आज डिसकस नहीं करेंगे अगले इसकी खिश्क लंबा चला जाएगा टीक है काईक प्रवर्धन क्या होता है वेजिटेटिव प्रोपेशन क्या होता है वेजिटेटिव प्रवर्वर्ड़न को देखते हैं अगर हम प्लांट के किसी पार्ट का यूज करके पौधे का किसी भाग का यूज करके नया पौधा बना दें तो उसी को हम लोग काईक प्रवर्धन कहते हैं प्लांट के पार्ट को यूटिलाइज करके नया पार्ट बना देना काईक प्रवर्धन कहलाता है देखो क्या बोला इस जनन में पादप के मत होकर नए स्वतंत्र पाज़ब के रूपें पुनर जनन या विकास होता है अभी तुम लोग बहुत लोग किया होगा जैसे माझ लोग घर में गुलाब का पॉधा है ने बोलतों आज तुमरे यहां लाल गुलाब है एक काम करों करूं ललका का Danty काट के तुम हमको दे दो, हरका का Danty काट के हम तुमको दे देते हैं बदल लेगे, एक जुसरे से Danty जाक लगा देते हैं, गुलाब लग जाता है, तो क्या कहते है Stem Cutting, इसी का एक टाइप है तो क्या की हम लोग Plant के ही एक part, stem का part का यूज करके एक नया प्लांट बना लिए करते हो ना दूसरा बात छोडो इसको छोडो तो cutting हो गया column करना समझते हो ग्राफ्टिंग करना कभी देखे हो ऐसा कि यह कि एक main plant है उस policy में दूसरे प्लांट का डाला के लगात दिए उसको बांद दिये पन्नी से अच्छा से फर्टिलाजर गुबर वगएरा दे करके और उसमें भी नया एक आम का मालदा आम भी उसी मुग रहा है बंबाय आम भी उसी में उग रहा है किसी का टाइप है इसको आगे पढ़ेंगे भी हम लोग समझ में आया प्लांट के ही एक पार्ट का यूज करके नया प्लांट बना देना क्या बोला इस जनन में पादप के काईग भागयों भागों द्वारा नये पादप का निर्मान होता है गवा प्रकिरिया गवा प्रकिरिया जिसके अंतरकर पादप शरीर का कोई भाग प्लांट के ही सरीर का कोई भाग अलग अलग होकर नएém sırतंत्र पादप के रूप में पुनरजनन या विक्सीत होता है का कहलाता है काइव जनन कहलाता टॉért प्रता है न्यावाइऔर जनरेट कर जाता है से अब ही रोजयांपल लिए एकजमपल का लाता है यह से टो डेवलऻाइब करता ही है तुमको फटा यह हिए जडु खैल के हम Megamura की पाउदा का ओडाता है जब हम फ्लांट के किसी पाट के प्लांट करा दें वह टाइप सो बेज्ट्रेटी प्रोपेकिशन काई की जनने के प्रकार देख लो पहला है कटिंग किसी को कलम कहते हैं दूसरा ग्राफ्टिंग रोपन कहते हैं लेयरिंग दाब लगाना या लेयरिंग एक ही बात है इसके आगे की बातें कल करेंगे यहां तक का प्रॉबलम बता यहां तक में कोई कस्ट दुख व्यता परिसानी कुछो यहां तक में कोई कस्ट है किसी तरह का कोई कस्ट है तो बताओ तो हम लोग क्लियर कर लेंगे अभी कोई दिक्कत है यहां तक तो बताओ सब कुछ क्लियर है चलिए सब मिलते हैं कल के क्लास में अपने इसी समय पर धाई बजे ठीक है दो तीस में लाइफ मिलते हैं कल उमीद करते हैं आप लोग को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा और इसका पीडियाफ हम अभी आपको टेलिग्राम पर शेयर कर देते हैं ठीक है चलिए